जब बात होती है plagiarism को रिमूव करने की तो आपको यूट्यूब पर बहुत फ़नी चीज़ें मिलेंगी। कोई आपसे बोलेगा यार वर्ड्स को वाइट कर दो, कोई आपसे बोलेगा यार ऐसा करो कि वर्ड पे जाओ और वहाँ पर वो कंट्रोल आई वाले मेथड से, स्पेस आई वाले मेथड से उसको कर लो, कोई आपसे बोलेगा यार स्पेस ऐड कर दो। तो भैया plagiarism डिटेक्टर पागल नहीं है, ना वो बंदा पागल है जिसको आपने अपना article या अपनी assignment या कुछ भी भेजना है, वो सारी चीज़ों को नोटिस करते हैं। तो मोस्टली ऐसी चीज़ें एप्लीकेबल नहीं होती हैं। तो क्या हम plagiarism रिमूव कर सकते हैं? यस ऑफ कोर्स हम कर सकते हैं। कौन से वेरियस एथिकल वेज हैं जिनसे हम उसको कर सकते हैं, आज हम उनको डिस्कस करेंगे और करेंगे भी रिमूव इस एग्जांपल के अंदर। मैं एक एग्जांपल भी दूंगा, उसमें हम रिमूव करेंगे। लेकिन मैं ये बात ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताना चाह रहा हूँ कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पसेस के लिए है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी का article एज इट इज़ उठाएं और उसको कॉपी कर लें, बिल्कुल ऐसा मत कीजिएगा, उसके अंदर अपने व्यूज़ लाजमी शामिल कीजिएगा। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। ये वीडियो वेल रिसर्च्ड है और एक अच्छे कंटेंट को अप्रिशिएट करने का सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि आप उसके चैनल को सब्सक्राइब करें जिस पर वो कंटेंट पड़ा है। सो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट्स दीजिए अपने, और उसके अलावा नए आने वाले राइटर्स को, नए आने वाले स्टूडेंट्स को, जूनियर्स को भी ये रिकमेंड कीजिए चैनल को। दूसरी बात, आपके कमेंट्स, आपके लाइक्स और आपकी अप्रिसिएशन ही वो चीज़ है जिससे मुझे नए गोल्स मिलेंगे आगे आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, नई वीडियो बनाने के लिए और अच्छे तरीके से रिसर्च वीडियोज़ बनाने के लिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। Plagiarism को रिमूव करने का इन कंट्रोल वे ये है कि आप मैनुअली इसके अंदर कुछ ऐसी चेंजेस कीजिए अपने कंटेंट के अंदर जिससे plagiarism ना सिर्फ रिमूव हो जाए बल्कि आपके पास पूरे article का कंट्रोल भी रहे। आपको पता हो आपने इसके अंदर क्या लिखा है और आप वो कंट्रोल को कभी भी लूज़ ना करें। तो इसके लिए मैंने आपको पहले से हवाला एक दिया है कि मैंने दी एंड्रॉयड न्यूज़ के ऊपर एक article लिखा हुआ था पेरेंटल कंट्रोल ऐप्स के बारे में। मैं वहीं से एक पैराग्राफ उठा के कॉपी करके लेके जाता हूँ अपनी वर्ड के ऊपर, इसको मैं पेस्ट करता हूँ और इसी को मैं पेस्ट करूँगा plagiarism डिटेक्टर के अंदर, क्योंकि मुझे plagiarism डिटेक्ट करना है। ठीक है, तो मैं plagiarism डिटेक्ट करने के लिए इसको वहाँ पर जाके पेस्ट कर देता हूँ जी। यहाँ पर पेस्ट करने के बाद मैं इसका plagiarism जब चेक करूँगा तो इसका plagiarism मेरे पास हंड्रेड परसेंट आना चाहिए, क्योंकि ये ऑलरेडी अपलोडेड article है। तो इसका plagiarism हंड्रेड परसेंट आएगा। इससे दो काम होंगे, एक तो मुझसे मुझे इससे ये पता चल जाएगा कि plagiarism डिटेक्टर जो है ये एक वैलिड प्लेटफॉर्म है plagiarism को चेक करने के लिए। ये अपने पास से खुश करने के लिए ये नहीं कहता कि आपका plagiarism कम है या ज़्यादा है। तो जब तक इसका plagiarism चेक हो रहा है मैं आपको उधर जाके दूसरी टेक्निक्स बताता हूँ। हम आ गए हैं वर्ड के ऊपर। तो वर्ड के ऊपर आने के बाद ये मेरे पास पूरा article पड़ा है। सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट करता हूँ ताकि मैं आपको इफेक्टिव वे के अंदर बता सकूँ कि हमें करना बेसिकली क्या है। मैं यहाँ से शॉर्ट कर देता हूँ। तो आपको सबसे पहले करना कि आपके सामने article पड़ा है, सबसे पहले तो अपने जहन से इस बात को निकाल दीजिए कि एक वर्ड्स को वाइट कर देने से, स्पेसेस को ऐड कर देने से आप plagiarism को रिमूव करेंगे और वो बड़ा इफेक्टिव होगा और कभी पकड़ा नहीं जाएगा। ऐसा नहीं होता है, plagiarism पकड़ा जाता है अगर आप उसको एथिकल वे से कभी नहीं करेंगे तो ज़ाहिर बात है पकड़ा जाएगा। तो कौन से एथिकल वेज हैं जिससे हम इसको अभी परफॉर्म करने जा रहे हैं?
Plagiarism डिटेक्टर का रिजल्ट आ चुका है, ये Article 100% प्लेजराइज्ड है। तो अब हम वहाँ पर इसको वर्ड में थोड़ी सी चेंजिंग करेंगे और फिर आगे देखेंगे क्या उन चेंजेस का यहाँ पर कोई इफेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो चलते हैं वर्ड के ऊपर। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए इसके अंदर से कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिनके आप सिनोनिम्स ढूंढ सकते हैं आसानी से, आप ऑटो रिप्लेस कर सकते हैं सिनोनिम्स को, ठीक है। न्यू कंसेप्ट है इसका, देखिए इसका सिनोनिम इसके अंदर एक डाल दीजिए, ठीक है। न्यू आइडिया कर दीजिए इसको, और मैं यहाँ से टर्न ऑफ को कर देता हूँ, that turn off the user interface of the mobile, that turn off that skip कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और कुछ इस तरह के वर्ड्स मैं चेंज करूँगा और इसको मैं और छोटा करता हूँ ताकि आपका कम से कम टाइम में आपको बेसिक मेरा मतलब समझ आ जाए कि मैं करना क्या जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ तक मैं इसको लेके आ रहा हूँ। उसके बाद जब आप सिनोनिम ऐड कर चुके होंगे तो फिर इसको थोड़ा सा रिफ्रेश कर दीजिए। रिफ्रेश करने से मुराद ये कि थोड़ा सा अपना आइडिया इन्हेंस कर दीजिए, अपने आइडिया को इसके अंदर पुट कीजिए। जैसे it is evolved a lot while in recent years, तो आप यहाँ पर कुछ भी ऐड कर सकते हैं कि इन रिसेंट ईयर्स, आप बात यहाँ से शुरू कर सकते हैं कि इन रिसेंट ईयर्स जो इसकी इवॉल्वमेंट है या जो ये है ये एडवांस हो गया है। It is, it becomes very advance in recent years की जगह पर आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। इन दी अर्ली डेज, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ in the past, so I am going to do it in the past devices had a specific mode, यहाँ पर मैं पर्टिकुलर कर देता हूँ, devices had some particular modes, some particular modes had some particular modes, तो मैं ये करूँगा फॉर किड्स, ठीक है, किड्स के लिए यूजेज दैट, किड्स यूजेज के लिए that skip the user interface for the mobile, that skip the, यहाँ पर मैं कर देता हूँ स्किप, मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ the user interface for the mobile और टैबलेट, तो मैं यहाँ पर मोबाइल और टैबलेट की बजाय कर देता हूँ ऑफ द गैजेट। तो ए, अब इतनी सी चेंजिंग करने के बाद मैं देखता हूँ क्या इसके plagiarism पे कोई इफेक्ट पड़ा है। तो यहाँ पर मैं आके इसको कॉपी करूँगा और दोबारा से plagiarism डिटेक्टर के ऊपर जाके उससे पूछूंगा कि भाई साहब अब इसको चेक करके मुझे बताएं कि अब मेरा वर्क कैसा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा और सिंपल plagiarism को दोबारा से मैं चेक करूँगा और अब देखेंगे plagiarism में कोई इम्पैक्ट पड़ा है यानी ये सेशन एक्सपायर हो गया। मैं plagiarism डिटेक्टर दोबारा से चलाता हूँ, यहाँ पर पेस्ट करूँगा, ठीक है, और यहाँ पर आके चेक plagiarism करूँगा। ये plagiarism को चेक कर रहा है। तो हमारा होल आइडिया क्या था कि हमने सिनोनिम्स को डाला पहले, हमारा होल आइडिया ये था कि हम सिनोनिम्स को डालें और कुछ रिफ्रेजिंग खुद से कर दें। ये तो वो तरीका है जो मैनुअल है जिससे आपके हाथ में कंट्रोल रहता है, लेकिन आगे आने वाले जो तरीके मैं आपको बताने लगा हूँ वो वो तरीके हैं जो ऑटोमेटिकली आपके पैराग्राफ में से, आपके Article में से plagiarism को रिमूव कर देंगे, लेकिन उनको किस क्या आपने केयर करनी है उनको रिमूव करते वक्त, वो भी मैं भी आपको बताऊंगा। तो हम यहाँ पर चल के देखते हैं, इसने यूनिक का दे दिया आपको, ठीक है। इसकी तसल्ली के लिए हम इसको किसी और plagiarism डिटेक्टर प्लेटफॉर्म से भी चेक करते हैं। तो ये स्मार्ट एसईओ टूल्स वालों का plagiarism checker है, मैं इसके ऊपर चेक करता हूँ। यहाँ पर मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ सिंपल, और करने के बाद मैं आके इसका चेक plagiarism करता हूँ। आई एम नॉट बॉट करने के बाद मैं इसका plagiarism चेक करता हूँ और देखता हूँ कि यहाँ पर मेरे क्या रिजल्ट्स हैं। तो ये कुछ पास पास अगर दे दे तो इट मीन्स कि भी वर्क कर रहा है, ऑफ कोर्स कर रहा है।
It is taking some time. Okay, तो जब हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं अपने डॉक्यूमेंट के, तो ये चांसेस बढ़ जाते हैं कि हमारा plagiarism रिमूव हो जाएगा। रिफ्रेश करने के साथ साथ आप इसमें सिनोनिम्स डाल लें और अपना कुछ थोड़ा बहुत आइडिया भी इसके अंदर डाल दें। और ये बात बिल्कुल ना समझें कि आपने किसी का Article उठाया, उसको पेस्ट किया, उसको यहाँ पर आके थोड़ा सा ऐसे इसके सिनोनिम सिर्फ चेंज किए और आपका काम हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा, आपको थोड़े से आइडियाज़ में नए तरीके से घुसना होगा, ठीक है। Parental control is not a new idea, तो आप इसको यहाँ से रिमूव करें और आप इसकी जगह पर कुछ अपने पास से लिख दें कि the well established idea is known as parental control. उसके बाद आप लिख सकते हैं it is evolved a lot in recent years, तो we are in its advanced area. मैं इसको ऐसे चेंज कर सकता हूँ, एडवांस्ड एरा। तो इस तरह से करके मैं रिफ्रेजिंग करने के बाद अपने Article को के plagiarism को रिमूव कर सकता हूँ। तो हम वहाँ पे चलते हैं और देखते हैं रिजल्ट्स क्या हैं। तो ये देखिए हंड्रेड परसेंट यूनिक हो गया। मैंने क्या किया, सिर्फ चंद एक यहाँ पर सिनोनिम्स डाले और कुछ थोड़ी सी रिफ्रेजिंग की और मेरा हंड्रेड परसेंट यूनिक हो गया वो कंटेंट। ये तो वो तरीका है जिससे मेरा पूरा Article मेरे कंट्रोल में रहेगा और plagiarism भी रिमूव हो जाएगा ऑफ कोर्स। तो ये किस केस में मुझे रिमूव करना होता है? ये इस केस में मुझे रिमूव करना होता है कि इन केस आप कहीं से इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं, वो इन्फॉर्मेशन लेने के बाद आपको लग रहा है कि यार ये इन्फॉर्मेशन अगर मैं अपने Article में डालूंगा तो वो plagiarism दे देगा, ठीक है। उस इन्फॉर्मेशन को अपने Article में रिफ्रेज और सिनोनिम्स के साथ आप डालिए और आपका Article जो है वो यूनिक रहेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और इससे जो आपसे Article परचेज कर रहा है ना, उसको भी किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। तो अब हम मूव करते हैं तरीका नंबर दो की तरफ और देखते हैं नंबर टू वे कौन सा है। नंबर टू आई मीन दूसरे सेंस में नंबर टू नहीं है ऑफ कोर्स। ये हम देखते हैं कि दूसरा वो कौन सा तरीका है जिससे हम plagiarism को रिमूव कर सकते हैं। तो लेट्स गो। नहीं जनाब, पैराफ्रेजिंग टूल वो हमारा दूसरा तरीका है। ये एक वेबसाइट है जिस पे टूल ये अवेलेबल है जो आपके वो जो काम हमने मैनुअली किया है उसको ऑटो कर देता है। तो अब देखते हैं कि जो Article यहाँ पर एटी परसेंट प्लेजराइज्ड आ रहा है, अगर मैं इसको पैराफ्रेजिंग टूल के ऊपर जाके इसके ऊपर पैराफ्रेजिंग टूल को इम्प्लीमेंट करूँ तो ये क्या करेगा। मैं इसको यहाँ से कंट्रोल सी कर रहा हूँ ऑफ कोर्स और यहाँ पर आके कंट्रोल वी कर रहा हूँ और मैं यहाँ से इसको गो कहता हूँ। सिंपल मुझे क्या करना है, यहाँ से कैप्चा ऑफ कोर्स करना था जो मैंने नहीं किया, तो इनवैलिड कैप्चा आएगा ऑफ कोर्स। तो इसके बाद मैं अगर यहाँ से गो कह रहा हूँ तो ये उसको रिफ्रेश करेगा। ऑफ कोर्स ये थोड़ा सा टाइम तो लेगा, ये उसने इसको रिफ्रेश कर दिया, ठीक है। तो अब ये वाला पैराग्राफ रिफ्रेश होने के बाद यहाँ पर आ चुका है। मैं यहाँ से इसको सिंपल उठाता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और देखता हूँ कि plagiarism checker साहब इसका क्या अब हमें plagiarism बता रहे हैं, ठीक है। कंट्रोल वी करने के बाद मैं दोबारा से ये और चेक plagiarism करूँगा तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और हमें पता लग जाएगा कि क्या पैराफ्रेजिंग टूल इस काबिल हैं कि वो हमारे Article का plagiarism रिमूव कर दें।
तो it is checking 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 checking, go baby go baby go baby, तो ये कर रहा है। तो असल में जो काम हम वहाँ पर कर रहे थे वो काम ये यहाँ पर ऑटो कर रहा है। तो ये देखिए हंड्रेड परसेंट यूनिक का रिजल्ट आ चुका है। हमारा वही पैराग्राफ जो एटी परसेंट प्लेजराइज था वो अब अब हंड्रेड परसेंट यूनिक है। अच्छा, अब इसको पढ़ते हैं कि इसने किया क्या है। बेसिकली इसने according to a study majority of children on a mobile phone, इसको लिखा है कि as indicated by an investigation dominant part of kids on a cell phone. अच्छा, लेकिन ये देखिए कि इसको पढ़ना थोड़ा सिंपल लग रहा है कि ये सिंपल टेक्स्ट लग रहा है ना, इंफॉर्मेटिव सिंपल टेक्स्ट लग रहा है, डिक्लेरेटिव, और ये वाला जो टेक्स्ट है आपको थोड़ा सा पढ़ने में दिखने में भी मुश्किल लग रहा है। तो आपने करना क्या है, दो टिप्स। पहली टिप्स ये है, अगर आपने पैराफ्रेजिंग टूल को यूज़ करना है इंस्टेड ऑफ मैनुअली उसको रिमूव करने के लिए, तो आपने इस टूल में आने के बाद जब आप plagiarism रिमूव करने के लिए इसको यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो आपको इसमें थोड़ी सी चेंजिंग करनी है। आपको थोड़े से वर्ड ऐसे डालने हैं जो इन्फॉर्मेटिव हों, ऐसे डालने हैं जो लाइट वेट हों, ऐसे डालने हैं जो कॉल ऑफ एक्शन पे लेके जा रहे हैं अगर आप कोई चीज़ सेल कर रहे हैं तो। और आपको इसको एक दफ़ा तसल्ली से पढ़ना है, ये नहीं कि आपने वहाँ से उठा के यहाँ पे फेंका, रिफ्रेश किया और आप आट-, वो वहाँ पे तो हंड्रेड परसेंट प्लेजराइज, अ, फ्री दे देगा, लेकिन क्या वो इस काबिल है कि डिलीवर किया जा सके? It depends, depends on you. तो आपने क्या करना है कि उसको रिफ्रेश करना है, उसकी चीज़ों को वेरीफाई करना है, उसकी स्पीच को थोड़ा सा नॉर्मल करना है, थोड़ा सा इजी बनाना है। वो जिस तरह का Article है उस तरह की बात हो, अगर वो कोई न्यूज़ Article है तो इन्फॉर्मेटिव होना चाहिए, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन उसमें डालें। और अगर वो कोई है आपका, अ, कोई चीज़ बेचने के लिए एफिलिएट Article है तो ऑफकोर्स उसमें आप कॉल टू एक्शन वर्ड्स डालेंगे, ठीक है, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। दूसरी टिप वो ये है कि कभी भी पूरा Article उठा के यहाँ ना फेंकें। ये तो कह रहा है कि मैक्स टेन थाउजेंड वर्ड्स आप फेंक सकते हैं, लेकिन कभी भी पूरा Article उठा के ना फेंकें। अगर आपका टू थाउजेंड वर्ड का Article है तो पाँच सौ पाँच सौ करके यहाँ पर आइए और अपने plagiarism को चेक कीजिए, ये ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स देगा, ठीक है। एक तो पूरे Article का ये लेने, अ, को रिफ्रेश करने में टाइम लेगा, दूसरा आपको पूरा Article रिफ्रेश करने के बाद चेकिंग में भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। आप पाँच पाँच सौ वर्ड्स करके यहाँ से चेक कीजिए, उसको उठा के वर्ड पे फेंकिए, इसको दोबारा से पढ़िए, ठीक है, यहाँ पर फेंकिए, इसको दोबारा से पढ़िए, इसमें चेंजिंग कीजिए और आगे बढ़ जाइए। तो ये था हमारा वो दूसरा तरीका जिससे हमने चेक किया कि यार ये हमारा टूल जो है, और ये वेल रिसर्च्ड है, ये मैंने पढ़ा भी हुआ है नीचे से, मुझे जो चीज़ इसमें मिलती है वो यही लगा, जो मुझे पढ़ने के दौरान अभी भी मुझे यही लगा कि यार इसको थोड़ा सा टोन को थोड़ा सा लाइट कर दें तो ये पैराग्राफ काम चला सकता है हमारा। तब हम चलते हैं अपने तीसरे तरीके की तरफ। लें जनाब, तो थर्ड आइटम है हमारी क्विल बॉट के नाम की, ठीक है। आप गूगल करें आपको पहला इसी का लिंक मिलेगा क्योंकि ये बड़ी ट्रेंडिंग में जा रही है आजकल, ठीक है। तो इसका भी तरीकाकार वही है, या तो आप यहाँ पर अपनी टेक्स्ट पेस्ट करें टेक्स्ट को या यहाँ पर अपलोड कर दें। तो मैं पेस्ट करना प्रेफर करूँगा, तो मैं यहाँ से आता हूँ, इसी पैराग्राफ को कंट्रोल सी करता हूँ जो हंड्रेड परसेंट प्लेजराइज था, यहाँ पर आके मैं इसको कंट्रोल वी करता हूँ और इसको मैं पैराफ्रेज कर देता हूँ। अच्छा, ये अब कह रहा है कि साइन अप करें।
अगर आप 400 वर्ड्स, अगर आप 700 कैरेक्टर से ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, तो मैं कम कर देता हूँ भाई, मुझे कोई जल्दी नहीं है, मैं सिर्फ आप लोगों को समझाना चाह रहा हूँ। आप साइन अप कर सकते हैं, ये अच्छी कंपनीज हैं, आपके डाटा को के साथ ये कोई भी इक्की बिक्की नहीं करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको पैराफ्रेज करता हूँ, it is doing paraphrasing, it will take some time, go baby go baby go baby, और ये इसने उठा के ऑलमोस्ट पैराफ्रेज कर दिया है। और एक चीज़ जो आप नोटिस करेंगे कि इसका टेक्स्ट निस्बतन हमारे पहले वाले टूल से इसका टेक्स्ट निस्बतन थोड़ा सा ईजी टू रीड है, रीडेबिलिटी गुड है इसकी। तो ठीक है, मैं इसको उठा के सबसे पहले तो इसका चेक करता हूँ कि इसका plagiarism हमारे पास क्या आ रहा है। यहाँ पर पेस्ट करते हैं, यहाँ से कैप्चा फिल करते हैं और चेक plagiarism करते हैं, ठीक है। It is checking, go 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 go, let's do it, it will take some time of course, so be patient, I am already patient. So ये हंड्रेड परसेंट यूनिक आ गया, ठीक है। तो ये है हमारा थर्ड वे। लेकिन यहाँ पर भी मैं कुछ वेज आपको बता रहा हूँ, उनको ज़रा जहन में रखिए, कहीं लिख लें। किसी को अगर आपने इसको रेफर भी करना है तो इन वेज को लाजमी अंडरस्टैंड करें। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पर अकाउंट बना लें। जैसे ग्रामरली आपसे आपका अकाउंट ले लेता है, और असल में होता क्या है, वो सजेशन जो है ना, फिर उन्होंने डीप लर्निंग टूल्स होते हैं, वो आपको सजेशन फिर उस तरह के देते हैं कि ये आपके काम की चीज़ें हैं, तो कब तक आप टेक्नोलॉजी से भागेंगे, अल्टीमेटली हमारा डाटा तो जाएगा ही उनके पास। तो मैं यहाँ पर ये, तो मैंने आपको जो तरीका बताया था वो ये था कि एक तो पूरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे फेंकिए ना, यहाँ पर आइए डॉक्यूमेंट लेके, ये जिस तरह सेवन हंड्रेड वर्ड की लिमिट थी ना, तो आप सेवन सेवन हंड्रेड वर्ड करने के बाद टू थाउजेंड वर्ड के Article को चेक कर सकते हैं, रिफ्रेश कर सकते हैं, और हर दफ़ा रिफ्रेश करने के बाद उठा के वर्ड पे लेके आएँ, इसको एक दफ़ा खुद से रीड करें। अगर call to action words missing हैं, डिक्लेरेटिव सेंटेंस मिसिंग है, easy to understand easy to readable नहीं है, रीडेबिलिटी गुड नहीं है, उसको इम्प्रूव करें, और करने के बाद फिर आप इस Article को पब्लिश की तरफ लेके जाएं या सबमिट करवा दें पब्लिश के लिए। तो अब एक और बात, Article का जो होता है ना, ऊपर वाली जो हेडलाइन होती है वो बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार अदा करती है। तो मेरी एक वीडियो Article की हेडलाइन को एसईओ के अकॉर्डिंगली इंप्रूव करने के लिए भी मौजूद है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट, आप उसमें मैंने वेज बताए हैं। दूसरी बात, जो डिस्क्रिप्शन होती है, जिस तरह क्विल बॉट की, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर अगर मैं ये देखिए, ये जो है ना, इसका टेक्स्ट मेटा डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी Article के लिए। ये मेटा डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट भी अगर आप राइटर हैं तो खुद लिख के दें, उस पर भी मेरी वीडियो है, उसका भी लिंक मैं यहाँ पर नीचे दूंगा। और ग्रामरली को कैसे यूज़ करना है इफेक्टिवली, उस पर भी मेरी एक वीडियो मौजूद है, उसका भी लिंक यहाँ पर मौजूद है। तो फिर से मैं बताऊँ कि ये वीडियो वेल रिसर्च्ड है, ये सारी चीज़ें मैंने रिसर्च करने के बाद इंप्लीमेंट करके आपको दिखाई हैं। मैंने ये ऐसा नहीं किया है कि मैंने उन चीज़ों को इंप्लीमेंट होते नहीं देखा है। असल में जो मैंने काम किया है ये मैंने अपने Article के ऊपर किया है, किसी के Article के ऊपर नहीं किया। मेरा ऑलरेडी अपलोडेड Article था, उसके ऊपर मैंने ये काम करके आपको दिखा दिया है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले वीडियोस से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि हम आहिस्ता आहिस्ता मूव करेंगे एफिलिएट राइटिंग की तरफ, Academic Writing की तरफ, how to review the application, how to review the website, और मोस्टली थिंग्स इंशाल्लाह हम उसको कवर करते जाएंगे।